दोस्तों coreldraw में जब भी आप कोई डिज़ाइन क्रिएट करते हैं और क्रिएट करने के बाद अपनी उस फाइल को प्रिंट के लिए भेजते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग्स कर लेनी होती है। अगर आप ये सेटिंग्स करके रखते हैं तो आपने जो भी कलर्स अपने डिज़ाइन में यूज़ किया है वो कलर यहाँ पर चेंज नहीं होगा। और भी बहुत सारी सेटिंग्स के बारे में आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा।
दोस्तों अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग सीखने में इंटरेस्टेड हैं और coreldraw सीखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के आप coreldraw के सभी ऑप्शन को यहाँ पर देख सकते हैं। एक एक करके हमने सभी ऑप्शन के बारे में यहाँ पर वीडियोस अपलोड की हैं। तो दोस्तों इसके लिए आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के coreldraw के सभी ऑप्शन के बारे में यहाँ पर जान सकते हैं। इसके अलावा हमने यहाँ पर काफ़ी सारे लोगो बनाने के डिज़ाइंस भी आपको दे रखे हैं। दोस्तों इस प्लेलिस्ट के अंदर हमने coreldraw को बेसिक लेवल से स्टार्ट किया है कि आप किस तरीके से लोगोज बना सकते हैं और किस तरीके से coreldraw के सभी ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों व्यू मेन्यू पर जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो यहाँ पर फुल स्क्रीन का है। अगर आपने यहाँ पर कोई भी डिज़ाइन बना रखा है और आप उसे फुल स्क्रीन पर देखना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है या फिर आप अपने कीबोर्ड से F9 भी दबा सकते हैं। जैसे हम F9 press करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपने जो भी डिज़ाइन यहाँ पर बनाया है वो आपको फुल स्क्रीन पर यहाँ पर दिखाई देगा। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर नेविगेशन की का इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ से आपने जितने भी पेजेस पे जो जो डिज़ाइन बनाया होगा उसे फुल स्क्रीन पर यहाँ पर इस तरीके से चेक कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं व्यू के अंदर हमारा एक ऑप्शन यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है preview सेलेक्टेड ओनली का। इसका इस्तेमाल तब किया जाता है जब आपने एक ही पेज पर काफी सारे ऑब्जेक्ट्स यहाँ पर बनाए हुए हैं और उन ऑब्जेक्ट्स के अंदर से आप किसी एक ही ऑब्जेक्ट का preview देखना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए अगर हम यहाँ पर F9 का इस्तेमाल करते हैं या फिर हम यहाँ पर फुल screen previe का इस्तेमाल करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पेज पर जितना भी ऑब्जेक्ट हमने यहाँ पर डिजाइन किया हुआ है ये सभी का preview हमें यहाँ पर दिखा रहा है। इसके अलावा अगर हम केवल इसी ऑब्जेक्ट का preview देखना चाहते हैं जिसे हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर रखा है तो व्यू में आकर के जैसे आप यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने जिस ऑब्जेक्ट को यहाँ पर सेलेक्ट किया था ये केवल उसी ऑब्जेक्ट का हमें यहाँ पर preview दिखा रहा है। इसके अलावा हम अगले ऑप्शन की बात करते हैं। व्यू पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है मल्टी पेजेस व्यू का। इस वाले ऑप्शन पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने जितने भी पेजेस पे यहाँ पर डिजाइन बनाया हुआ है वो पेज नंबर वन और पेज नंबर टू हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। जिस पर भी हम यहाँ पर क्लिक करेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं वो पेज यहाँ पर हाईलाइट हो जा रहा है। तो इस तरीके से आपने बहुत सारे पेजेस पर डिजाइन बनाया हुआ है तो आप यहाँ पर इसकी मदद से एक साथ एक ही पेज पर सभी डिजाइन का preview देख सकते हैं। इसके बाद हम इसे वापस से यहाँ से हटा देते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं जूम करने का और Zoom Out करने का है। यानी अगर आपने जो भी ऑब्जेक्ट बनाया हुआ है उसे आप जूम करना चाहते हैं तो यहाँ से व्यू पर क्लिक करके आप Zoom In पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका ऑब्जेक्ट यहाँ से जूम हो जाएगा। अगर आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल की के साथ प्लस का इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आप अपने ऑब्जेक्ट को यहाँ से जूम कर सकते हैं। और अगर आप माइनस का इस्तेमाल करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आप इसकी मदद से आप अपने ऑब्जेक्ट को यहाँ से Zoom Out भी कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Zoom to Fit का ऑप्शन हमारे सामने यहाँ पर दिखाई दे रहा है। दोस्तों इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे, जैसे मान लीजिए अभी हमने ऑब्जेक्ट को काफी छोटा कर दिया, तो दोस्तों अभी आप मान लीजिए हमारा जो ऑब्जेक्ट है यहाँ पर काफी ज्यादा दूर है और हम इसे फोकस में लाना चाहते हैं, तो हम इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके या तो आप अपने कीबोर्ड से F4 की का इस्तेमाल कर सकते हैं या तो फिर आप इस ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपका पेज कहीं पर भी होगा वो जूम होकर के आपके सामने preview में दिखाई दे जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप इन सभी ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं अपने अगले ऑप्शन की। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने एक ऑप्शन आपको दिखाई देता है Proof Colors का। दोस्तों Proof Colors का इस्तेमाल तब किया जाता है जब आपने कोई ऐसा डिजाइन बनाया हुआ है जिसके अंदर आप ये चाहते हैं कि भाई आपने जो भी कलर्स का इसमें इस्तेमाल किया हुआ है उसमें कोई भी कलर प्रिंटिंग करते समय चेंज ना हो, तो उस सिचुएशन में हम यहाँ पर Proof Colour का इस्तेमाल करके इस फाइल को आगे प्रिंट के लिए भेजते हैं। जैसे हम इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर जो भी कलर्स का इस्तेमाल किया हुआ है वो कलर यहाँ पर प्रिंटिंग करते समय जब भी हम किसी को ये फाइल भेजेंगे प्रिंट करने के लिए तो वो बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। जिस कलर का हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है वही कलर यहाँ पर प्रिंट होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं जैसे ही यहाँ पर इस वाले ऑप्शन को यहाँ से हटाता हूँ, यानी Proof Colour पर जैसे मैं वापस से यहाँ पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके ऊपर हल्का सा यहाँ पर इफेक्ट आपको दिखाई दिया होगा। मैं फिर से आपको एक बार Proof Colour का इस्तेमाल करके आपको दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा डिजाइन हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है और जैसे हम व्यू टैब में जाएंगे और वापस से हम यहाँ पर Proof Colour पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हल्का सा चेंजेस हमारे ऑब्जेक्ट में हो गया। यानी इसने क्या किया, हमारे सभी कलर्स को यहाँ से एक तरीके से पैक कर दिया है। अब ये कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। तो दोस्तों इसको हटाने के लिए आपको वापस से उसी ऑप्शन पर जाना है और यहाँ पर आपको Proof Colour पर क्लिक कर देना। अगर आप यहाँ पर कंट्रोल जेड का इस्तेमाल करेंगे तो ये कंट्रोल जेड से Proof Colour कभी भी नहीं हटता, तो इसे हम वापस से हटा देते हैं। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं Simulate Overprint का है। तो दोस्तों इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है वो भी जान लेते हैं। हम यहाँ पर एक नया पेज पहले इंसर्ट कर लेते हैं और यहाँ पर हम कुछ ऑब्जेक्ट्स को क्रिएट कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर तीन ऑब्जेक्ट्स यहाँ पर क्रिएट कर लिए और तीनों ऑब्जेक्ट्स के अंदर हम यहाँ पर अलग अलग कलर्स को फिल कर लेते हैं। जैसे हमने इस तरीके से इन सभी के अंदर एक अलग अलग कलर फिल कर लिया। तो दोस्तों इतना करने के बाद आपको व्यू ऑप्शन पर आना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको जो ऑप्शन दिखाई देता है Simulate Overprint का, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके कलर्स में कुछ चेंजेस आपको दिखाई देगी और उसके बाद आपको आना है ऑब्जेक्ट में और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है ओवरप्रिंट फिल का, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो ऑब्जेक्ट होगा वो यहाँ से ट्रांसपेरेंसी में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके अलावा जैसे आप यहाँ पर कोई इमेज भी इंपोर्ट कर लेते हैं, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर एक इमेज को इंपोर्ट कर लेते हैं और इस इमेज को इंपोर्ट करने के बाद अगर हम इसको इसके ऊपर रखना चाहते हैं और यहाँ से राइट क्लिक करके ऑर्डर में जा करके टू फ्रंट ऑफ पेज कर देते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके का इफेक्ट भी आप इसके ऊपर इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हम कंट्रोल होम की मदद से भी इसको यहाँ से ऊपर की तरफ ला सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप इस तरीके का ट्रांसपेरेंसी इफेक्ट देना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर बात करते हैं अपने अगले ऑप्शन की। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो यहाँ पर अगला ऑप्शन है वो है Rasterize Complex Effect का। दोस्तों इस ऑप्शन का इस्तेमाल कैसे किया जाता है और कब किया जाता है इसके बारे में हम जान लेते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर मार्कशीट को ओपन कर लिया और इस मार्कशीट में हमने काफी ज्यादा कॉम्प्लेक्स डिजाइन यहाँ पर क्रिएट कर रखा है। अगर आप इस तरीके का डिजाइन क्रिएट करके रखते हैं और उसके बाद आप इसे प्रिंटिंग में देते हैं तो उससे पहले आपको क्या करना है, व्यू ऑप्शन पर जाना है और इस वाले ऑप्शन पर आपको टिक कर देना है। तो दोस्तों अगर आप इस ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर देते हैं तो इससे फायदा ये होगा कि इसमें जितना भी हमने कॉम्प्लिकेसिव डिजाइन यहाँ पर बना रखा है वो प्रॉपर सही तरीके से यहाँ पर प्रिंट होगा। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका छोटा सा इफेक्ट मैं आपको इसके क्यूआर कोड पर दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर जैसे हम क्लिक करेंगे, Rasterize Complex Effects पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर बिल्कुल हल्का सा इफेक्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा। मैं वापस से इसमें हटाकर आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इस तरीके से हमारा जो ऑब्जेक्ट होगा बिल्कुल डार्क हो जाएगा, यानी आपके ऑब्जेक्ट के कलर के अंदर किसी भी तरह की कोई भी चेंजेस नहीं की जा सकती। तो दोस्तों इस तरीके से अगर आप कोई डिजाइन क्रिएट कर रहे हैं और आप उसे प्रिंट में देना चाहते हैं तो प्रिंट में देने से पहले आपको यहाँ पर इस ऑप्शन का इस्तेमाल कर लेना है ताकि आपके कलर्स के अंदर यहाँ पर किसी तरीके का कोई भी चेंजेस या किसी तरीके का कोई भी इफेक्ट ना आए। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।